दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के ऊपर, क्योंकि पेट्रोल का प्राइस दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। सो आज मैं आपको बताने वाला हूं top 10 best mileage bike के बारे में जो आपको इंडिया में मिल जाती हैं। साथ में आपको ये भी मैं आपको बताने वाला हूं किस स्पीड में कौन सी बाइक में आपको अच्छा माइलेज मिलने वाला है और प्राइस भी मैं आपको सारी बाइकों की बताऊँगा। और आपको विश्वास नहीं होगा जिन बाइकों को मैंने सेलेक्ट किया है इस लिस्ट में, अगर जब आप पूरा वीडियो देखोगे तब आपको क्लियर पता चलने वाला है कौन सी बाइक आपके लिए बेस्ट रहेगी, परफेक्ट रहेगी। काफ़ी सारी रिसर्च करने के बाद मैंने ये लिस्ट बनाई है। सो ज़्यादा टाइम न लगाते वीडियो को स्टार्ट करते हैं। 10th number की बात करें तो हमारे पास दो बाइक है। पहली बाइक है TVS की रेडॉन, जो कि एक मस्कुलर लुक के साथ में आती है। साथ में इसमें आपको अच्छा खासा कंफर्ट मिल जाता है। माइलेज की बात करें तो इसकी माइलेज ज़्यादा तो नहीं है, 65 के आसपास आपको मिल जाती है रियल लाइफ में, बट इसमें आपको कंफर्ट एंड बिल्ड क्वालिटी अच्छी मिलने वाली है। इसकी प्राइस की बात करें तो इसमें आपको दो वेरिएंट देखने को मिलने वाले हैं। पहले आपको मिल जाएगा ड्रम एंड डिस्क, उसमें भी आपको एक एक वेरिएंट देखने को मिलते हैं डुअल टोन वाले। मैं आपको सबके बता देता हूँ प्राइस, क्योंकि इसमें टोटल मिला के 4 हो गए हैं। तो आपको नॉर्मल ड्रम का प्राइस देखने को मिल जाएगा 80,543 रुपये ऑन रोड प्राइस मैं आपको बता रहा हूँ। और आपको डुअल टोन वाले का प्राइस देखने को मिल जाएगा 80,534 रुपये। और डिश वाले की बात करें तो आपको ऑन रोड प्राइस पड़ने वाला है नॉर्मल वाले का 83,847 रुपये और डुअल टोन का आपको डिश वाले की प्राइस पड़ जाएगी 84,838 रुपये। सब जगह का ऑन रोड प्राइस अलग रहने वाला है। ये मैं आपको एक एक्सपेक्टेड प्राइस बता रहा हूँ, ये मैं दिल्ली का बता रहा हूँ ऑन रोड प्राइस। और 10th number पे एक और बाइक हमारे पास है hero की पैशन प्रो, जो कि 110 cc की है। और हमारी जो रेडॉन थी वो भी 110 cc की। अगर पैशन प्रो की माइलेज की बात करें तो आपको 69 की माइलेज मिल जाएगी, जो कि रेडॉन से अच्छा रहने वाला है। लेकिन दोनों को कंपेयर किया जाए तो लुक एंड कंफर्ट में आपको ज़्यादा अच्छा कंफर्ट मिलेगा रेडॉन में। लेकिन जहां पे बात आती है रफ एंड टफ यूज करने की एंड अच्छी माइलेज की, तो आपको पैशन प्रो में मिल जाता है। एंड पैशन प्रो का भी लुक काफ़ी अच्छा है एंड देखने में अच्छी लगती है। एंड hero की बाइक है तो इसका रीसेल वैल्यू भी ज़्यादा अच्छी होने वाली है। इसकी प्राइस की बात करें तो आपको दो वेरिएंट मिलने वाले हैं। पहला आपको मिल जाएगा ड्रम वेरिएंट, जिसकी आपको ऑन रोड प्राइस पड़ने वाली 84,640 रुपये। ये मैं आपको ऑन रोड प्राइस बता रहा हूँ। और डिस वाले की आपको ऑन रोड प्राइस पड़ जाएगी 87,921 रुपये। और अभी हम चलते हैं अपनी नेक्स्ट बाइक पे। 9th number पे हमारे पास है होंडा की CD 110 dream deluxe. जी हाँ दोस्तों, आप लोगों ने सही सुना, इसमें आपको अच्छी खासी बिल्ड क्वालिटी मिल जाती है। बाकी होंडा के इंजन के बारे में आप लोगों को पता है, होंडा में आपको एक दमदार इंजन मिलता है। इसकी ऑन रोड प्राइस की बात करें तो आपको पड़ने वाली 79,286 रुपये। और माइलेज की बात करें तो आपको 70 के आसपास आराम से माइलेज मिल जाएगा। बाकी तो डिपेंड करता है आप चलाते कैसे हो इस बाइक को। काफ़ी दमदार बाइक, अगर आपको एक कंप्यूटर सेगमेंट की अच्छी बिल्ड क्वालिटी वाली बाइक चाहिए जिसे आप लॉन्ग लाइफ चलाना चाहते हो तो आपके पास एक बेस्ट ऑप्शन रहने वाला होंडा की CD 110 dream deluxe. आप इसकी तरफ आसानी से जा सकते हो। सो दोस्तों नेक्स्ट हमारे पास बाइक है जो कि 8वें नंबर पर आती है, bajaj की CT 110, जो कि रिसेंटली लॉन्च हुई है, जिसे लॉन्च हुए 5 या 6 मंथ हो चुके हैं। ये बाइक स्पेशली उनके लिए बनाई गई है जिन्हें लगेज कैरी करना है या कुरियर बॉय के लिए जो ज़्यादा सामान लेके चलते हैं उनके लिए बनाई गई है। काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी आपको मिल जाती है, साथ में लुक भी बहुत अच्छा मिलता है। इसकी प्राइस की बात करें तो आपको ऑन रोड पड़ने वाली है बाइक 69,805 रुपये। इसमें भी आपको काफ़ी अच्छा दमदार लुक के साथ में माइलेज भी अच्छा मिल जाता है। 75 का माइलेज आपको आराम से मिल जाता है और बिल्ड क्वालिटी तो है ही। इस बाइक में आपको ट्यूब टायर मिलते हैं, लेकिन थोड़ा ऑफ रोडिंग वाले टायर मिलते हैं। आप इसे उबड़ खाबड़ रास्तों पे चला सकते हो और इसका लुक भी काफ़ी गजब का है। किसको किसको ये बाइक पसंद है आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना। मुझे तो ये बाइक काफ़ी पसंद आई। और अभी हम चलते हैं अपने नेक्स्ट बाइक के पास। तो नेक्स्ट हमारे पास 7वें नंबर पे है hero की HF deluxe, जो कि 110 cc की बाइक है। इसमें आपको 3 वेरिएंट देखने को मिलते हैं। पहला आपको मिल जाएगा नॉर्मल वेरिएंट, जिसकी प्राइस आपको ऑन रोड पड़ने वाली है 75,000 के आसपास। दूसरा आपको मिल जाएगा ब्लैक कलर के साथ में, ब्लैक एलॉय व्हील के साथ में, जिसकी प्राइस आपको ऑन रोड पड़ने वाले है 74,861 रुपये। और तीसरा आपको i3S braking system के साथ में मिल जाएगा, जिसकी आपको ऑन रोड प्राइस पड़ने वाली है 76,654 रुपये। और इन तीनों में आपको सेल्फ एंड किक दोनों का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इसमें आपको लुक काफ़ी अच्छा मिल जाता है, साथ में पिलियन कंफर्ट, राइडर कंफर्ट अच्छा मिलने वाला है और इसे रफ एंड टफ यूज कर सकते हो। ये डेली यूज के लिए बनी है बाइक। इसकी माइलेज की बात करें तो आपको इस बाइक की माइलेज मिल जाएगी 79 के आसपास। बाकी तो डिपेंड करता है आप चलाते कैसे हो। रियल लाइफ में आपको इसकी माइलेज 79 के आसपास मिलने वाली है। सो काफ़ी अच्छा लुक भी है इसका, पिलियन कंफर्ट भी अच्छा है और hero का ब्रांड है तो रिसेल वैल्यू भी इस बाइक की काफ़ी अच्छा है। ज़्यादातर आपको विलेज एरिया में ये बाइक ज़रूर देखने को मिल जाएगी। मुझे तो बहुत देखने को मिली थी hero की HF deluxe. सो दोस्तों नेक्स्ट हमारे पास बाइक है hero की splendor plus, जो कि एक किंग बाइक है अपने सेगमेंट में। इसके बारे में तो आप लोगों ने ज़रूर सुना होगा। खासकर इसका मुझे फुली ब्लैक कलर बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। इसकी प्राइस की बात करें, इसमें काफ़ी सारे वेरिएंट है, लेकिन मैं आपको टॉप वेरिएंट की प्राइस बता रहा हूँ। ऑन रोड प्राइस, इसकी प्राइस की बात करें तो आपको ऑन रोड प्राइस पड़ने वाली 81,296 रुपये। इसकी माइलेज आपको मिल जाएगी 81 के आसपास और ये काफ़ी दमदार बाइक है। ये बाइक बनी है रफ एंड टफ यूज के लिए। इस पर आप लगेज भी कैरी कर सकते हो, साथ में पिलियन कंफर्ट भी अच्छा मिल जाएगा और लुक तो काफ़ी अच्छा है ही। और ये बाइक अपने नाम की वजह से जानी जाती है। इसकी रीसेल वैल्यू बहुत ज़्यादा है। हर एक बाइक, hero की कोई भी बाइक कंपेयर कर लोगे तो इस बाइक की रीसेल वैल्यू ज़्यादा रहने वाली है हर एक बाइक से। सो अभी हम चलते हैं नेक्स्ट बाइक की बात कर लेते हैं। नेक्स्ट बाइक हमारे पास है bajaj की platina 110 H gear. ये मेरी फेवरेट बाइक, अगर मुझे लेना हो तो मैं यही बाइक लूँ, क्योंकि इस बाइक में आपको लुक अच्छा मिल जाता है, कंफर्ट बहुत अच्छा मिलने वाला। भाई इसकी सीट में आपको सोफे वाली फीलिंग आने वाली है, चाहे आप बैठ के देखो या चला के देखो। साथ में इसका पिकअप एंड राइडिंग पोस्चर भी काफ़ी अच्छा है। इस बाइक को मैंने चलाया है और इसमें आपको मिल जाता है side stand cut off sensor. वैसे आजकल तो सारी बाइकों में side stand cut off sensor आ रहा है और थोड़ा बहुत डिजिटल मीटर कंसोल मिल जाता है। इसकी प्राइस की बात करें तो आपको दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं, एक डिस्क एंड ड्रम। ड्रम की बात करें तो ऑन रोड आपको प्राइस पड़ने वाले 77,097 रुपये और आपको डिस्क का ऑन रोड प्राइस पड़ जाएगा 81,030 रुपये और इसकी माइलेज आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है, 85 की माइलेज मिलने वाली है। तो इसलिए मेरी फेवरेट बाइक, अगर मुझे कोई माइलेज एंड कंप्यूटर सेगमेंट वाली बाइक लेनी हुई तो मैं bajaj की platina 110 कंफर्टेक लेना चाहूँगा।
क्योंकि इसमें आपको अच्छा खासा pillion comfort, rider comfort, look, साथ में माइलेज भी अच्छा मिल जाता है और इस बाइक की मेंटेनेंस कॉस्ट भी कम है और सही प्राइस पैकेज के साथ में ये बाइक मिलती है। और अभी हम चलते हैं नेक्स्ट बाइक के पास। नेक्स्ट बाइक हमारे पास है TVS की स्टार सिटी प्लस, जो कि अपने लुक, कंफर्ट एंड स्टाइल की वजह से जानी जाती है। इसकी प्राइस की बात करें तो आपको दो वेरिएंट देखने को मिलता है, एक आपको ड्रम मिल जाएगा, दूसरा डिस्क। ड्रम की ऑन रोड प्राइस आपको पड़ने वाली है 81,532 रुपये और डिस्क की आपको प्राइस पड़ जाएगी 84,561 रुपये। इसमें आपको काफ़ी दमदार माइलेज मिल जाता है, 86 का आपको माइलेज मिलने वाला है। इस बाइक में आपको अच्छे खासे फीचर्स मिलने वाले हैं, जैसे आपको LED headlight मिल जाती है, लुक काफ़ी अच्छा मिल जाता है, कंफर्ट बहुत अच्छा मिलने वाला है राइडर एंड पिलियन राइडर को। और मुझे तो खास इस बाइक का लुक बहुत अच्छा लगा। और आप लोग बताओ आप लोगों को इस बाइक का लुक कैसा लगा। और इसमें आपको डिस्क एंड ड्रम दोनों का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। ये भी मेरी एक फेवरेट बाइक है। और अभी हम चलते हैं नेक्स्ट बाइक पर, जो कि bajaj की रहने वाली, bajaj की CT 100। ये एक कम्यूटर सेगमेंट की बाइक है। इसका लुक तो एकदम डिसेंट सा है, एकदम छोटी सी बाइक है, लेकिन माइलेज बहुत अच्छा मिलता है इस बाइक में। आपको इस बाइक में माइलेज मिलने वाला है 89 का। दोस्तों आप विश्वास नहीं करोगे, बहुत अच्छा माइलेज है 89 का। इसमें आपको दो वेरिएंट देखने को मिल जाता है, एक आपको किक स्टार्ट मिल जाएगा, एक आपको मिल जाएगा इलेक्ट्रिक स्टार्ट। किक स्टार्ट की प्राइस आपको पड़ने वाली है ऑन रोड 60,450 रुपये और इलेक्ट्रिक स्टार्ट की आपको प्राइस पड़ जाएगी 62,497 रुपये। ये मैं आपको एक्सपेक्टेड प्राइस बता रहा हूँ, थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकता है दोस्तों। अगर आपको एक mileage bike चाहिए, वैल्यू फॉर मनी के तौर पे बोला जाए, तो आपके लिए CT 100 बहुत अच्छा ऑप्शन रहेगा। आप इसकी तरफ आसानी से जा सकते हो। ये बाइक आपको ज़्यादातर गांव एरिया में देखने को मिल जाएगा। और भी हम चलते हैं नेक्स्ट बाइक पे। नेक्स्ट बाइक हमारे पास है bajaj की platina 100, जो कि अपने कंफर्ट एंड माइलेज की वजह से जानी जाती है। इसकी माइलेज की बात करें तो आपको 90 का माइलेज इसमें मिलने वाला, बहुत अच्छा माइलेज इसमें आपको मिल जाता है। इसकी प्राइस की बात करें तो आपको ऑन रोड प्राइस पड़ने वाली 71,580 रुपये। इस बाइक में आपको डिसेंट सा लुक मिल जाएगा, कंफर्ट भी मिल जाएगा, बाकी आपको कूल से फीचर्स तो मिलने वाले हैं ही, और आपको माइलेज भी काफ़ी तगड़ा मिलने वाला है जो कि 90 का रहने वाला है। सो आप इस बाइक की तरफ भी आसानी से जा सकते हो। और नंबर 1 की बात करें तो आप लोग गेस करो नंबर 1 पे कौन सी बाइक रहने वाली है। अगर आप लोगों ने गेस कर लिया होगा तो कमेंट करके जरूर बताना। सो नंबर 1 पे हमारे पास बाइक रहने वाली है TVS की स्पोर्ट्स, जिसे बोलते हैं mileage ka baap. लेकिन डिपेंड करता है आप चलाते किस स्पीड वो हो। चलाने वाली स्पीड तो मैंने किसी बाइक की बताई नहीं, लेकिन यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ किस स्पीड में अगर आप चलाते हो तो आपको अच्छी खासी माइलेज देखने को मिलने वाली। अगर आप 30 से लेके 50 के स्पीड में किसी भी बाइक को जो मैंने बताया है इस लिस्ट में है आप चलाओगे तो अच्छी खासी माइलेज आपको मिलने वाली है। और आपको हाई गियर पे चलाना, मतलब जो उनका टॉप गियर हो, मतलब चाहे 4 गियर हो या 5 गियर, उस पर अगर आप चलाते हो एंड 30 से लेके 50 के बीच में आप टॉप स्पीड रखते हो तो आपको माइलेज काफ़ी अच्छा मिलने वाला है। अभी हम tvs sports की माइलेज की बात करें तो आपको 95 की मिलने वाली, काफ़ी अच्छा आपको माइलेज इस बाइक पे मिल जाता है। लुक तो आपको अच्छा मिलता है, कंफर्ट आपको अच्छा मिलता ही है। इसकी प्राइस की बात करें तो आपको ऑन रोड इस बाइक की प्राइस पड़ जाएगी 68,156 रुपये। अच्छे खासे प्राइस पैकेज के साथ में ये बाइक आपको मिलने वाली है। इसमें आपको किक स्टार्ट एंड सेल्फ दोनों का ऑप्शन मिलने वाला, दोनों का प्राइस कम ज़्यादा रहने वाला है। सो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना इन टॉप 10 लिस्ट में आपको कौन सी बाइक अच्छी लगी, कौन सा लेना चाहोगे। अगर मुझे लेना हो तो मैं platina की 110 कंफर्टिक बाइक लूँ, क्योंकि उसमें अच्छा कंफर्ट, माइलेज एंड लुक भी अच्छा मिल जाता है। वहीं पर अगर मुझे रगड़ यूज करना हो, जैसे डेली लाइफ में बहुत ज़्यादा आना जाना और लगेज भी कैरी करना हो, तो दो बाइक मेरे पास ऑप्शन में है। पहले है bajaj की CT 110 और दूसरी है hero की splendor plus. और मुझे नॉर्मल चलना, अच्छे खासा मुझे माइलेज चाहिए तो TVS की स्पोर्ट्स प्लस है, लेकिन ज़्यादा हैवी यूज के लिए नहीं है। मेरा कहने का मतलब ये है कि ज़्यादा इसमें इतनी अच्छी बिल्ड क्वालिटी नहीं मिलती जितनी अदर बाइकों में मिलेगी, लेकिन माइलेज आपको अच्छा मिल जाता है, लुक भी आपको अच्छा मिल जाएगा। बाकी तो और बाइकें हैं उनके बारे में मैंने आपको बताया। और आपको दमदार इंजन चाहिए, आपके पास है होंडा का CD 110, जिसमें आपको दमदार इंजन मिल जाता है, जिसका इंजन लॉन्ग लाइफ तक चलने वाला, मतलब आप उस बाइक को कितने लंबे समय तक चलाओगे कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं होने वाली है। सो दोस्तों यहाँ तक वीडियो देखा होगा तो प्लीज़ लाइक SHARE SUBSCRIBE जरूर कर देना। ऐसे मैं रेगुलर वीडियो लाते रहूँ। और कौन सी आपकी फेवरेट बाइक है आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना, और आप लोगों का ओपिनियन क्या है, कौन सी बाइक किस नंबर पर रहनी चाहिए ये भी आप लोग ज़रूर बताना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।